से जो में पिंट अब इसका मूर्ती स्थित है जो वहाग एक नेटिव ट्राइब माया ट्राइब के रेन गौड की मूर्ती है जिनका नाम है चाक इस मूर्ती को अगर आप थ्यान से देखोगे तो इनके चेहरे पे एक सून है बिल्कुल हमारे गनपती भगवान की तरह अब ये मायास की रेन गौड क्यों थे इसके पीछे एक बहुत इंट्रेस्टिंग स्टोई है जो हम आगे डिसकस करेंगे बेसिकली चाक हमारे इंदर भगवान और गनपती जी के एक फ्यूजन गौड है लेकिन अब ये मूर्ती देखो इस मूर्ती को तो अगर अब ध्यान से नहीं भी दिखोगे ना तो भी आपको समझ जाएगा कि ये हमारे हनुमान बगवान से काफी जादा मेल खाती है लेकिन आज के मॉडरन डे अमेरिका का हमारे इंशन्ट इंडिक कल्चर से क्या रिलेशन है इसका मतलब क्या होता है अगर हम सिर्फ USA को भी देखिये तो उनके ही ब्यूरो अफ इंडिन अफेज ने ओफिशली 574 नेटिव अमेरिकान ट्राइब्स को ओफिशली रिकनाइस किया है लेकिन अगर हम pre-Columbian era याने की अमेरिका के discover होने से पहले की बात करें तो सिर्फ North American continent में ही कुछ 1200 से भी जादा tribes रहती थी लेकिन आज अगर आप एक average US citizen से भी पूछोगे कि उनका origin क्या है तो सिर्फ 2% लोग ही अपने आपको Native Americans identify करते हैं यह टर्म Native Americans extremely important है क्योंकि यही अमेरिका के मूल लवासी थे अमेरिका के true ancestors थे बट यहर इस बेस्ट पाट इन अमेरिकांस के कई सारे records यह बताते हैं कि इनके practices Hinduism से या फिर ancient Indic culture से काफी जादा inspired थे लेकिन एक मिनिट हम इस बात को ऐसे ही क्यों माल ले इसलिए आज की वीडियो में हम exactly इसी बात के depth तक जाएंगे कि क्या यह claim कि अमेरिका originally एक Indic civilization था यह सही भी है या नहीं है और इसलिए बहुत जाद है इंपोर्टेंट है कि आप इस issue को end तब देखो वनना आप सिर्व आधी बात को यह समझ पाऊगे So 1940s में एक काफे renowned बट ground breaking book publish हुई Hindu America by an author चमल लाल जी उन्होंने इसके अलावा पे तीन और बुक्स लिखिये और Hindu America इस बुक के introduction को खुद Shri S. Radhakrishnan जी और Mrs. Sarojini Naidu जी जैसे कई इंडिया के eminent personalities ने इसके introduction को खुद draft भी किया है आइंड हमारे देश के first president Dr. Rajendra Pasach जी ने इसे खुद read और acknowledge भी किया है चमल लाल जी अपनी किताब में लिखते है कि जब उन्होंने खुद उस दौर में across American continents travel किया था तब उन्हें वहां के कुछ tribes और Indian Hindus के बीच काफी cultural, religious and most important ती physical similarities दिखी थी सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं दोनों civilizations के पीच के religious similarities से इन्हें देखो यह है तला लोक जो कई ancient American civilizations mainly Aztecs के भगवान है और यह है चाक जो mainly Maya tribes के भगवान है अब यह दोनों भी भगवान हमारे इंदरदेव के तरह ही एक rain god है Aztecs औ Mayas आज भी Central America के इन हिलाकों में एक छोटी tribal community है extent नहीं हुए लेकिन इंट्रो में मैंने बताया था कि चाक भगवान के पास Ganesha जैसीक सून्द है सो हमारी ये बुक उस टाइम के Times of India के एक आर्टिकल इंडियन डेटी विच रीच्ट अमेरिका को कोड करते वे कहती है कि हिंदु़िजम के इंदर भगवान का concept इंडिया से Central America और मेक्सिको पहुचा यहाँ पर वो गनेज भगवान के elephant head के concept के साथ merge होकर कई tribal communities में popular हो गए as Chuck the rain god also Native Americans में शिविलिंगा के concept का भी एक जलक दिखता है Bureau of Etymology of the Government of US ने खुद कई सारे elaborate reports पब्लिश किये हैं जिसमें उन्होंने ये claim किया है कि कई North American Indian tribes के एक chief god the Tunkan एक stone god है जिनको वो tribes daily pray भी करते हैं इसको जब हमने independently search किया तो modern times में भी आप Central America में शिविलिंगा और उनके base एक yoni shaped pond के evidences देख सकते हैं 2021 के पास ही भागीरत जोशी नाम के एक historian जो एक archaeology survey organization archaeology seat 21 के executive director भी है वो हाले ही मेक्सिको के तुनो मिलाके में एक ancient temple के ruins को study कर रहे थे और तब उन्होंने जब एक local Mayan guide से वहां के shivling के बारे में पूछताच की तब उन्होंने खुद कहा कि उनकी Maya tribe इस भगवान को जिवालवा बुलाते हैं जो संस्कृत में शिवालया का ही एक variation है इसके अलावा हम सब को पता है कि भगवान राम सूर्य वन्शी या फिर दर सोलार डाइनस्टी से थे लेकिन बुक ये बताती है कि कई Aztec, Maya और Inka tribe के rulers भी खुद को सूर्य वन्शी बुलाते थे और ये मानते थे कि काफी years पहले संसे एक man और उनकी wife नीचे उतरे थे और उनों नहीं इन tribes को good values, laws और governance सिखाया लेकिन चलो, अगर आप इन सारे similarities को mythological similarities या फिर simply stories भी मान लो तब भी कुछ काफी evident cultural similarities है जो ancient Indian civilizations और native Americans को connect करती है बुक में mentioned है Iroquois जो एक North American tribe है उनमें भी शादी के दौरान लड़की के मांग में सिंदूर बनने का एक ritual होता था उनकी cremation processes में भी काफी similarities है native tribes में rulers और इन जेनरल prestigious लोगों को cremate क्याने की burn किया जाता था बरी नहीं more so अक्सर उनके ashes को कलशो में रखकर उसके उपर temples बनाए जाते थे एक ritual जिसे Hinduism में Hindu समाधी कहते है also places of worship Mexicans और Aztec tribes particularly अपने temples को तेवकाली बुलाया करते थे जो Hindu temples के लिए used देवली a term derived from देवालया से काफी मिलता जुलता है फिर USA और Canada के कई सारे native tribes आज तक एक sunnan ceremony परफॉर्म करते हैं जिसमें वो एक pole के उपर swing करते हैं और इसके लिए कई organizations भी established है जो donations मांगकर इन rituals को आज भी organize कर रही है लेकिन इनका ये ceremony बेंगॉल में अभी भी perform किया जाने वाला चरक पूजा से काफी similar है अब अगर in general lifestyle and physical features के similarity की बात करें तो I think इसके तो proves आज तक बहुती evidently मौझूद है ये सारे faces American continent के कुछ countries के लोगों के हैं जो आज के modern times में भी काफी जादा resemble करते हैं हम Indians की features से lifestyle की बात करें तो कई Central और South American countries especially Mexico और Brazilian food के spices वगेरा हमारे Indian food से काफी जादा मिलते जुलते हैं Mexican चपाथी, टॉटिया तो रोटी जैसे काफी similar है और beans एक काफी staple food है जो इन countries में पाया जाता है just like our North India चमल नाल जी अपने book में बताते हैं कि उन्होंने अपने अमेरिका की tour के दोरान ये भी observe किया कि कई peasants खेतों में काम करने के लिए मक्ये के आटे का एक डो लेके जाते थे जिसे वो पानी में मिलाके पीते थे बिल्कुल जैसे हमारे यहाँ पे सत्तों बनाके पीते हैं जो जओं या फिर बार्ली के आटे का बनता है clothing की बात करते वे चमल नाल जी काफी unique incident को quote करते हैं वो बताते हैं कि वो एक बार अपने पेशावरी चपल पहन के मेक्सिको गए थे and as proof उन्होंने अपने बुक में इसके कई सारे फोटो बेटाच किये and trust me, मैंने इस वीडियो में bare minimum ही cover किया है अगर आप उस बुक को अच्छे सा रीड करोगे ना तो उसमें ऐसे कई innumerable examples दिये गए हैं जो in civilizations और हमारे इंडिक civilization को link कर सकते हैं possibly Now having understood all these similarities हमने जब independently research किया इसके बारे में तो हमें Beringya नाम का एक bridge मिला जिसे potentially आज से 15,000 साल पहले Eyes Age के दौरान cross करके Native Americans Asia से America आये थे लेकिन unfortunately इसके अलावा हमें कोई direct connection नहीं मिला है जो certainly scientifically ये प्रूफ कर सके कि ये सभी natives Indian जी थे हर एक research paper में ऐसा बताया जा रहा है कि ये possible hypothesis है लेकिन अब तो प्रूफ महीं हुआ है But of course, never say never क्योंकि research अभी भी इस पे जारी है But having said that, कई historians का ये भी मानना है कि maybe वो natives, conventionally Indians नहीं थे लेकिन उनके कुछ practices, उनके रहन सेन, उनका culture Hinduism से या फिर हमारे ancient Indian civilization के culture से काफी जादा similar था And इसलिए they could have been perceived as Indians क्योंकि देखो, basically Hinduism क्या है Religion से जादा वो एक way of life है Hinduism के roots polytheistic, animistic और shamanic है याने Hinduism का fundamental ही है Nature की पूझा करना, जैसे trees, rain, fire, जानवरों की पूझा करना जगा हों की पूझा करना Basically, जिस प्रकृती, जिस environment में आप रहते हो उसकी respect करना और polytheism याने एक भगवान नहीं बल्कि multiple gods की भूझा करना जैसे Hinduism में होता है So my basic point is कि Hinduism can be practiced in different forms उसमें कोई एक भगवान, एक तरीका, एक culture, एक tradition, एक practice नहीं है अलगला तरीके से इसे अपना जा सकता है And maybe इसलिए the confusion कि यह Americans वाके ही में Indians ही थे या फिर वहाँ के ही natives जो वहीं पे रहते थे who just happened to be practicing a culture very similar to Hinduism क्योंकि actually आप worldwide जितने भी tribes को ले लो जो आज तक preserved है उनके सब के cultures काफी जादा animism और polytheism से inspired है लेकिन उनके links इंडिया से अब तो directly proof नहीं हुए But nevertheless, this remains undeniable कि अमेरिका की colonialism से पहले वहाँ पर इस बहुती flourishing civilization exist करता था जो possibly हजारों सालों से बहुती शान्ती से रह रहा था But cut to 1492, entry हुए Christopher Columbus की जिसने इंडिया, भारत के बारे में उसके spices, उसके gold, उसके trade के बारे में काफी साधा सुना था लेकिन इंडिया को ढूंते ढूंते वो गल्ती से पहुँच गिया अमेरिका और वहाँ पहुचते ही पहले ही दिन उसने 6 natives को अपना गुलाम बना दिया था अक्चुरी उसके हिसाफ से तो वह इंडिया ही पहुचा था और इसलिए उसने वहाँ पहुचते ही महाँ के natives को नाम दे दिया, Red Indians इसलिए अगर आप आज भी देखो गए ना तो Native Americans को कई बार Native American Indians या फिर सिर्व Indians भी बुलाते हैं बट इंडिया हूँ या अमेरिका यूरोप को तब से वह अपना empire expand करना था और इसलिए कोलमबस के बाद फिर 1492 से लेकर 1820 तक approximately 2.6 million 26 लाख Europeans अमेरिका migrate हुए थे लेकिन चलो ये भी उतना problematic नहीं होता अगर सब कुछ बहुती peaceful होता बट हिस्ट्री का एक और सबसे जादा forgotten और vast persecution है Native Americans का persecution लेकिन ये पूरा समझने के पहले हलका सा context देखो American Independence के पहले जो Europeans अमेरिका में migrate हुए थे उन्हें British Monarchy से फिर problems होने लगे थे उन्होंने British Crown के कई सारे laws और taxes को challenge किया और all manner created equal इस principle पर एक new government मराने का decide किया उनके founding fathers का कहना था कि we abide by certain rights for all humans which are right to life, liberty and the pursuit of happiness but unfortunately जमीन पर ये नया देश बन रहा था बहागे मूल नवासियों को इन में से एक भी राइट नसीब नहीं हुआ Trail of Tears एक काफी infamous event हुआ था around 1838 में जब करीब 60,000 Native Americans को Mississippi River के east से west के तरफ forcefully 2000 km चला कर migrate करवाया गया था 2000 km मतलब समझ लो Mumbai से लेकर जमू तक का distance forcefully चलवा कर ले जाया गया जिसमें official estimates के हिसाब से 5000 लोगों की जान चली गई अनओफिशल डिटा की तो हम बात भी नहीं कर रहे है फिर 1830 में US के तपके President Andrew Jackson ने एक काफी controversial bill Indian removal bill 1830 पास किया जिसे basically natives को green में marked उनके ancestral land के बतले red में marked एक new land में expel करवा दिया गया कुछ लोग voluntarily मान गए और खुदी चले गए बट जो नहीं गए उनने ऐसे forceful trail of tears के द्वारा महाँ पर भीज आ गया ये था इसका background story फिर एक दूसरे event 1864 के एक brutal incident में एक boastful American John Shivington ने Chinese and Arapahos tribes के settlements के तरफ अपने 200 आत्मियों के साथ अचारक से एक attack लीड कर दिया इसके बावजूत कि ओन tribes ने अपने settlements के बाहर एक American flag लगा रखा था to symbolize peace and harmony और attack का जानते ही उन्होंने एक white flag भी लगा दिया to further gun way कि उनको award नहीं चाहिए बट इसके बावजूत tribe के 160 members का massacre करवाया गया जिन में से mostly women और children थे 1850 के बाद तो एक shocking दौर ऐसा भी था कि कालिफॉना की first governor Peter Burnett ने natives के extermination के लिए हर एक Native American skull के लिए 5 dollars का इनाम रखा था जिससे 1846 से 73 तक कालिफॉना की population जो पहले डेड़ लाग थी वो गिर के बस 30,000 रहे गई थी Imagine the brutality अब ये जितने भी events मैंने बताए है trust me ये तो hardly brutal है overall जितना persecution हुआ है उसके सामने आप बस ये list देख लो इसमें Native Americans के against हुए वे सारे persecution के events लिस्टेड है और इसको आपको सिर्फ scroll करने में 5 में लग जाएगा minimum इस persecution का scale आप सिर्फ इस बात सा समझ लो कि अकेले USA में जहाँ पहले natives की population 100 million थी 1900s के start तक उसमें से 95% population wipe out हो चुकी थी और अगर आज की बात करें तो of course wipe out होने के अलावा भी इनमें से कई सारे tribes convert या फिर modernize हो गए है जिस वज़े से आज इनके roots को trace back करके इनके Indian origins या फिर influence को validate करना काफे ज़्यादा मुश्किल है क्योंकि काफे सारे इनके यो cultural practices थे, traditions थे religion था वो लोगो आज वो practice नहीं कर रहे हैं लेकिन अमेरिका के अलावा एक और continent है जहाँ पर एक काफी direct Indian influence आप आज की थारीग में easily देख सकते हो आफ्रिका ये सारे आफ्रिका natives है जो हिंदूसम प्राक्टिस करते हैं इसके पीचे क्या reasons है इस पर हमने एक detailed वीडियो बरा रखा है आप अगर वो देखना चाहते हो तो आप यापे लेफ्ट पर क्लिक करके उसे देख सकते हो और सो इस पर्टिक्लर स्क्रिप्ट के लिए जेनुलनी बहुत जादे efforts गई हैं इसके लिए हमने उस पूरी बुक को read करके सारे points को निकाल कर उन्हें जितना हो सके validate करके ये story form की है and honestly I think काफी कम लोग इसके बारे में जहनते भी होंगे so please इस वीडियो को जितना हो सके अपने fans of family में शेर करना इससे हमारी बहुत help होगी चेहित